हाय दोस्तों, सब्सक्राइब कीजिए Smart Study Tricks को और दबाइए बेल आइकन को, जिससे हमारी हर अपडेट आपको मिलती रहे दोस्तों।
हाय दोस्तों, कैसे हैं? मैं Ghanshyam Tomar आपके अपने चैनल Smart Study Tricks में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों दोस्तों वर्ग एक की काउंसलिंग से संबंधित बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है दोस्तों, और ये अपडेट आप लोगों के लिए खुशखबरी भी की तरह भी है और एक तरीके से झटके की तरह भी है। झटके की तरह क्या है और खुशखबरी की तरह क्या है, तो vedio पर शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहिएगा और पूरा देखिएगा। और varg 2 के लिए भी ये न्यूज़ बहुत मायने रखती है। तो दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि vedio को पूरा देखिएगा और vedio लास्ट में अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा करिएगा और लाइक करिएगा। तो जो लोग चैनल को नए आ रहे हैं दोस्तों, वो लोग चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि मैं कोई भी vedio लेकर आऊँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको बेल आइकन को सबसे पहले मिलता रहे दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी vedio को और देखते हैं कि कौन सी न्यूज़ निकाल के आ रही है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है आप लोगों की काउंसलिंग से संबंधित। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी vedio को हम। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे, उच्च माध्यमिक शिक्षक आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के आरक्षण के कारण देरी, अब नए सिरे से बनेगी मेरिट लिस्ट। दोस्तों अब फिर से एक बार मेरिट लिस्ट आएगी और यहाँ पर अब 2 माह बाद होगी से होगी शिक्षक भर्ती की काउंसलिंग। यहाँ पर देखिए बहुत ही बड़ा झटका है, फिर से मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी और यहाँ पर आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के लिए इसमें 10% का कोटा ईडब्ल्यूएस का दोस्तों, और यहाँ पर 27% का कोटा ओबीसी के हिसाब से देकर फिर से मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी और उसके बाद काउंसलिंग होगी यहाँ पर। तो यहाँ पर क्या कहना है, उच्च माध्यमिक शिक्षक भर्ती परीक्षा 2018 में क्वालिफाई कर चुके उम्मीदवारों को नियुक्ति पत्र के लिए अभी कम से कम 2 महीने और इंतजार करना पड़ेगा। दोस्तों मैंने शुरू में vedio बताया था, कई vedio मैंने बताया कि 27% और 10% का कोटा दिया जाएगा, ठीक है। तो कुछ लोगों ने कमेंट करके भी मेरे को बताया था कि यहाँ पर 10% और 27% कोटा नहीं दिया जाएगा, 2018 के रूल बुक के अनुसार भर्ती होगी। तो यहाँ पर बताया गया, मैंने बताया था कि जो, जो आप लोग गजट देख रहे हैं वह फरवरी माह का गजट देख रहे थे, ठीक है। और उसमें जुलाई माह के गजट में ऐसा कुछ नहीं था। और आपके नोटिफिकेशन में एक चीज़ मेंशन थी उसमें कि मध्य प्रदेश शासन द्वारा समय समय पर जारी आदेशों के अनुसरण में मध्य प्रदेश के के S T S C O B C वर्ग के लिए पद आरक्षित किए जाएंगे। तो मध्य प्रदेश में जब भी कभी सामान्य प्रशासन विभाग या राज्य सरकार द्वारा कोई भी आदेश जारी करता है तो उसके अनुसरण में, उसके पालन में वह पद आरक्षित होंगे, उसमें ऐसा मेंशन है। आप अपने नोटिफिकेशन रूल बुक में जाकर देखिए, आरक्षण, आरक्षण संबंधी पॉइंट में दिया हुआ है।
तो यहाँ पर उस उस आदेश का जो मध्य प्रदेश शासन का है सत्ताईस परसेंट दस परसेंट का कोटा वो इसमें लागू होगा और इन्हीं के चलते भर्ती काउंसलिंग प्रक्रिया का देरी हो रही है। तो आगे चलिए देखते हैं क्या कहा उन्होंने। दो महीने इंतजार करना पड़ेगा। यह देरी आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग ई डब्ल्यू एस के आरक्षण के कारण नहीं कारण होगी। नए आरक्षण के कारण क्वालिफाई कर चुके चयनित उम्मीदवारों से आय संबंधित दस्तावेज बुलवाए जाएंगे। इसके बाद नए सिरे से मेरिट लिस्ट बनाए जाएगी, फिर काउंसलिंग प्रक्रिया शुरू होगी। पहले स्कूल शिक्षा विभाग ने 26 को शिक्षक को एक साथ पदस्थ करना, करना पदस्थ देने की तैयारी थी। तो दोस्तों यहाँ पर और इस स्थिति इस स्थिति में एक दिसंबर से काउंसलिंग शुरू होना था, लेकिन अब तक कैबिनेट से ही नए आरक्षण नियम को लागू करने की मंजूरी नहीं मिली है। तो नए आरक्षण जो नियम है सत्ताईस परसेंट और दस परसेंट का कोटा, वह अभी कैबिनेट से इसको लागू करने की मंजूरी नहीं दी गई है। इसीलिए मध्य प्रदेश में सभी भर्ती परीक्षा लटकी हुई हैं और जब तक से कैबिनेट में ये प्रस्ताव पारित नहीं होता और वहाँ से इसकी मंजूरी नहीं मिलती तब तक ये काउंसलिंग और मध्य प्रदेश में किसी भी प्रकार की भर्ती होना संभव नहीं है। तो उच्च माध्यमिक शिक्षक भर्ती परीक्षा 2018 में प्रदेश भर में दो लाख चालीस हज़ार उम्मीदवार शामिल हुए थे। इसमें क्वालिफाई मार्क नब्बे रखे गए थे। सोलह विषयों में पंद्रह विषयों के परिणाम 28 अगस्त को जारी हुए, जबकि अंग्रेजी का पेपर 29 सितंबर को दोबारा आयोजित किया गया था। इसका परिणाम 29 नवंबर को आया था। प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड पीबी ने पहले के नियम के अनुसार परीक्षा आयोजित की थी। इसमें कमज़ोर वर्ग के आरक्षण का कॉलम नहीं था। इसमें पीबी के पास आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के उम्मीदवारों का ड्राफ्ट नहीं था। तो जब दोस्तों यह परीक्षा आयोजित की गई थी उस समय आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के अभ्यर्थियों का कोटा इसमें नहीं था। तो अब क्या कहना है यहाँ पर उलझन में है लोक शिक्षण। तो उच्च माध्यमिक शिक्षक करीब परीक्षा के साथ माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा 2018 में करीब पाँच लाख उम्मीदवारों ने परीक्षा दी थी। उनके भी आय संबंधी दस्तावेज नहीं है। ऐसे में विभाग यह फैसला नहीं कर पा रहा है कि दोनों परीक्षाओं में क्वालिफाइड उम्मीदवारों से एक साथ आय प्रमाण पत्र मंगवाएं, फिर अभी सिर्फ उच्च माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा के उम्मीदवारों से दस्तावेज लें। तो आगे क्या है दोस्तों, यहाँ पर कैबिनेट की मंजूरी के बाद उम्मीदवारों से लेंगे आय संबंधी प्रमाण पत्र। तो आय संबंधी प्रमाण पत्र लेंगे यहाँ पर देखिए कैबिनेट से मंजूरी मिलने के बाद। तो यहाँ पर लोक शिक्षण संचालनालय ने क्वालिफाइड उम्मीदवारों से एक दिसंबर से दस दिसंबर तक ऑनलाइन आवेदन भरने और दस्तावेज का सत्यापन दो दिसंबर से सोलह दिसंबर तक करने का को कहा था। इसके बाद छब्बीस जनवरी तक इन्हें ज्वाइनिंग देना तय किया गया था। हालांकि लोक शिक्षण अपने लक्ष्य से एक भी काम समय पर नहीं कर पा रहा। तो दोस्तों जो लोक शिक्षण संचालनालय ने जो तय समय किया था काउंसलिंग सा काउंसलिंग के लिए, उसमें कोई भी काम सही ढंग से नहीं कर पा रहा है। अब ई डब्ल्यू एस के कारण यह दोबारा से पूरी कवायद करना पड़ रही है। सबसे पहले इस पूरे प्रस्ताव को कैबिनेट से मंजूर कराना होगा। इसके बाद ई डब्ल्यू एस श्रेणी में आने वाले उम्मीदवार से आय संबंधित दस्तावेज लाना होगा। इसके बाद दोबारा से मेरिट लिस्ट तैयार करना होगा। जानकारों की माने तो आज भी यह अगर कैबिनेट की मंजूरी मिल जाती है तो प्रक्रिया पूरी करने में करीब दो महीने का समय लग जाएगा। तो दोस्तों अगर अभी तो कैबिनेट में प्रस्ताव आया नहीं है, अगर कैबिनेट में प्रस्ताव आता है तो उसके दो महीने तक प्रक्रिया करने में समय लग जाएगा, क्योंकि कैबिनेट से प्रस्ताव पारित होगा, फिर वह विभाग में जाएगा, फिर विभाग उसमें मेरिट लिस्ट तैयार करेगा, फिर वह लोक शिक्षण संचालनालय के पास जाएगा, फिर लोक शिक्षण संचालनालय आय आय संबंधी आपके दस्तावेज मंगाएंगे, फिर काउंसलिंग की डेट आएगी। तो यहाँ पर दो महीने का समय आपको लगने वाला है दोस्तों। तो यहाँ पर ए के एस भदौरिया क्या कहते हैं, उनका स्टेटमेंट दिखाते हैं, चलिए अब हम। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर ए के एस भदौरिया अब जो परीक्षा नियंत्रक हैं पीबी का, उनका क्या कहना है, उनका कहना है कि हमने पहले से नियमानुसार ही परीक्षा ली थी, रिजल्ट समेत पूरा डाटा लोक शिक्षण को दे दिया था। ए डब्ल्यू एस आरक्षण की व्यवस्था नहीं होने से इस संबंध में कोई दस्तावेज नहीं लिए गए। अब अगर यह लागू होता है तो पहले उम्मीदवारों से उनके आय संबंधी दस्तावेज लेने होंगे, उसके बाद ही दोबारा क्वालिफाइड कर चुके उम्मीदवारों की लिस्ट तैयार होगी, ए के एस भदौरिया का कहना है। तो दोस्तों आप लोग इनकम सर्टिफिकेट अगर नहीं बना है तो आप इनकम सर्टिफिकेट ज़रूर से बनवा लें। अगर इनकम सर्टिफिकेट नहीं बनवा पाएंगे तो ई डब्ल्यू एस कोटा कोटे का लाभ आपको नहीं मिल पाएगा दोस्तों। और जो O B S, O B S C, O B C candidate हैं उनको भी सत्ताईस परसेंट का लाभ नहीं मिल पाएगा। तो आप ई आय, आय संबंधी जो प्रमाण पत्र हैं वो रिसेंटली का बनवा लें, तीन से छः महीने के भीतर का होना चाहिए आय प्रमाण पत्र, अन्यथा आपको इसका आरक्षण का लाभ नहीं दिया जाएगा। तो जल्द से जल्द अपना आय संबंधी प्रमाण पत्र इसको दस्तावेज तैयार कर लें। फिर उसके बाद पीबी के में एक लिंक आएगी जिसमें आपको आय संबंधित दस्तावेज आपको सबमिट करना पड़ेगा। फिर वो पीबी उसमें नए सिरे से मेरिट लिस्ट तैयार करेगी। जो अभी मेरिट लिस्ट आई है, रिजल्ट आया है पीबी का, वह फिर से उसमें संशोधित करके मेरिट लिस्ट तैयार करेगा इस आरक्षण का लाभ देते हुए, ठीक है। उसके बाद फिर वह लोक शिक्षण संचालनालय को ये दस्तावेज भेजेगा, फिर लोक शिक्षण संचालनालय एक डेट तैयार करेगा और उसमें काउंसलिंग को ऑर्गेनाइज करेगा, ठीक है। इस, इन सबसे पहले, इन सभी प्रक्रियाओं से पहले कैबिनेट में प्रस्ताव आएगा, कैबिनेट से मंजूरी मिलेगी कि आरक्षण का लाभ है वह दिया जाए इस भर्ती में, ठीक है। तो उसके बाद ये सब प्रक्रिया अपनाई जाएगी और इन सब प्रक्रियाओं को पूरा करने में दो महीने लग सकते हैं दोस्तों। दो महीने बोल रहे हैं, इसमें दो से ढाई महीने भी लग सकते हैं काउंसलिंग शुरू होने के लिए। तो आपको इंतज़ार करना पड़ेगा दो से ढाई महीने का वर्ग एक की काउंसलिंग के लिए, और वर्ग दो की काउंसलिंग के लिए आपको तो समझ में आ गया होगा कि कब होगी काउंसलिंग। यहाँ पर आपकी काउंसलिंग वर्ग दो की मार्च अप्रैल में हो सकती है, ठीक है। अभी यहाँ पर मार्च अप्रैल के पहले वर्ग दो की काउंसलिंग नहीं हो सकती और वर्ग एक की काउंसलिंग दो से ढाई महीने आपको इंतजार करना पड़ेगा, फरवरी लास्ट महीने तक, ठीक है। तो ये दोस्तों अगली खबर जो निकल के आ रही है भोपाल से आ रही है, जिसमें से अतिथि विद्वानों ने कराया मुंडन और जो नियमित करने का जो वादा किया था उसके खिलाफ एक मुहिम छिड़ी गई है और सरकार के ऊपर बहुत ज़्यादा दबाव है। देखिए दोस्तों यहाँ पर नियमितीकरण की मांग लेकर अतिथि विद्वानों का आंदोलन गुरुवार को भी जारी रहा। शाहजहानी पार्क में धरना दे रहे छत्तीस अतिथि विद्वानों ने मुंडन करवाकर विरोध दर्ज कराया। अतिथि विद्वान संघर्ष मोर्चा के संयोजक डॉक्टर देवराज सिंह का कहना है कि सरकार उसकी स्थिति जानने के लिए तैयार नहीं है। लगातार जिस तरह से बयान जारी किए जा रहे हैं, वास्तविकता उसके विपरीत है। असिस्टेंट प्रोफेसर की के लिए पीएससी से चयनित उम्मीदवार जैसे ही कॉलेज में ज्वाइन करे कर रहे हैं, अतिथि विद्वान बाहर हो रहे हैं। स्वाभाविक सी बात है दोस्तों, अतिथि विद्वान रिक्त रिक्त पद के विरुद्ध कार्य कर रहे हैं और एमपीपीएससी से चयनित उम्मीदवार जैसे जैसे ज्वाइन करते जाएंगे, अतिथि विद्वान बाहर होते जाएंगे। असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए पीएससी से चयनित उम्मीदवार वैसे ही कॉलेजों में ज्वाइन कर रहे हैं, अतिथि विद्वान बाहर हो रहे हैं। अब तक चार सौ अतिथि विद्वान बाहर हो चुके हैं। यदि दोबारा से कार्य दिया जाता है तो क्या गारंटी है अतिथि विद्वान को बाहर नहीं किया जाएगा? सही बात है दोस्तों, यहाँ पर सरकार शोषण कर रही है, जो बोलती है वो करती नहीं है। महिला की हालत बिगड़ी। प्रदर्शन के दौरान एक महिला की विद्वान अतिथि विद्वान की तबीयत खराब हो गई, जिसे सुल्तानिया अस्पताल में भर्ती कराया गया। कारण क्या है यहाँ पर दोस्तों? कारण पर है जो उन्होंने वचन दिया था वो उस नियमित अंतराल पर पूरा नहीं कर रहे हैं, तो जिसके कारण अतिथि विद्वान, अतिथि शिक्षक सभी लोग यहाँ पर आंदोलनरत हैं और उनकी मांग नियमितीकरण है। तो छोटी सी अपडेट थी दोस्तों, चलिए मिलते हैं अगली अपडेट के साथ। तब तक के लिए tata bye bye, thank you दोस्तों। और कमेंट करके बताइए वीडियो कैसा लगा। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि इसी तरह की अपडेट मैं लाता रहता हूँ। तो दोस्तों मिलते हैं अगली अपडेट के साथ, तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद दोस्तों।